चलिए फिर आज हम करते हैं 24 सितंबर के शिफ्ट टू का पेपर। ठीक है, स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। पहला सवाल है आज का, कह रहा है एक आदमी छब्बीस रुपए प्रति केजी की दर से 10 किलो गेहूं खरीदता है। पैंतीस रुपए प्रति केजी की कीमत वाला मिश्रण प्राप्त करने के लिए गेहूं छह केजी गेहूं को छह केजी अन्य अच्छी गुणवत्ता वाले गेहूं के साथ मिलाया जाता है। अच्छी गुणवत्ता वाले गेहूं की कीमत प्रति केजी कितनी है? आसान सवाल है भाई, देखो सिंपल सा एक चीज, ये छह हो गया, यहाँ दस था, हमें ये मिलाया जाना था और ओवरऑल जो इनका एवरेज था या मिक्सचर का प्राइस था पैंतीस। ठीक है, एवरेज से भी इसको कर सकते हैं। यहाँ पर हमने देखा इनका रेशियो दो पंजे दस, दो तिया छः, यानी कि पाँच और तीन का रेशियो होता है। इनका अगर डिफरेंस किया तो पंद्रह से छः गया तो नौ आ गया, यानी कि क्या गुना हो रहा था, तीन गुना, तो इसका तीन गुना करेंगे पंद्रह हो गया। आपको एलिगेशन में एक चीज पता है कि अगर एक छोटा है तो दूसरा बड़ा होगा, तो ये वाला क्या होगा, पैंतीस से पांच बड़ा होगा, पांच कह रहा हूं पंद्रह, तो कितना आ जाएगा पचास। अगला सवाल, घनश्याम की आयु आकाश की आयु की तीन गुना है। दस वर्ष पहले घनश्याम की आयु आकाश की आयु की चार गुना थी, उनकी वर्तमान आयु के बीच कितना अंतर है? तो देखो एक था कौन, घनश्याम था, और एक आकाश था, तो यहां से देखेंगे तीन गुना होगी। दस वर्ष पहले आयु घनश्याम की आयु आकाश की आयु की चार गुना थी। ठीक है, तो एक चीज बताओ, डिफरेंस तो बराबर होना चाहिए, जब दस वर्ष का गैप दोनों में है तो डिफरेंस भी बराबर होना चाहिए, लेकिन नहीं है तो बराबर करने के लिए इधर देखेंगे तीन का गैप, इधर दो का गैप, तो इसमें ऊपर वाले में तीन का गुणा कर दो, नीचे दो का कर दो, गैप बराबर हो जाएगा। तीन त्रिका नौ, तीन एकम तीन हो गया, चार दूनी आठ हो गया, दो एकम दो, देखो एक एक का गैप आ गया। यही एक बराबर में हमको दस दिया गया था। अब हमें डिफरेंस देखना था तो डिफरेंस कितना आ रहा था, छह आ रहा था, छह बराबर में साठ आंसर। अगला सवाल, किसी संख्या को पचपन से विभाजित करने पर शेषफल अट्ठाईस प्राप्त होता है, उसी संख्या को ग्यारह से विभाजित करने पर तो शेषफल क्या होगा, डायरेक्ट आपको करना था, रिमाइंडर छह। ठीक है, अगला सवाल करते हैं, ये तो आसानी है। कह रहा था सर्वेक्षण में शामिल दिन में तीन बार से अधिक चाय पीने वाले व्यक्तियों की कुल संख्या और बिल्कुल भी चाय ना पीने वाले व्यक्तियों की की संख्या का अनुपात क्या है? तो तीन बार से अधिक वाले भाई साहब ये रहे, इनको जोड़ देते दो दो चार पाँच चार नौ एक दस की जीरो, हासिल लगा एक हो गया, यानी कि चार आठ बारह सोलह हो गया, हासिल लगा एक हो गया, अट्ठारह छत्तीस छत्तीस यानी कि साठ तीस नब्बे छियानवे हो गया, छियानवे और नब्बे और बीस कर लो पहले तो एक सौ दस हो जाएगा, एक सौ सोलह और छः एक सौ एक सौ सोलह छः एक सौ तेईस हो गया। ठीक है, अब इधर देखेंगे भाई जो नेवर, तो सात सात चौदह चौदह और तीन सत्रह सत्रह और तीन बीस, हासिल लगा तीन हो गया, सॉरी दो, तो दो हो गया, तीन दो पाँच दो सात नौ सात सोलह, हासिल लगा एक हो गया, चार दो छः दो आठ एक नौ हो गया, कैंसिल आउट हो गया, तीन तिरका नौ तीन दूनी छः हो गया, इधर तीन चौको बारह तीन एकम तीन तीन दूनी छः हो गया, और चार अट्ठे बत्तीस चार एकम चार चार तीन बारह, रेशियो में आंसर। अगला सवाल, 132 मीटर और 108 मीटर लंबी दो मालगाड़ियां समांतर पटरियों पर एक दूसरे की ओर आ रही हैं। पहली ट्रेन इतनी की चाल से, दूसरी इतने की चाल से चल रही, मिलने के बाद भी एक दूसरे को पार करने में कितना समय लेंगी? तो कोई दिक्कत ही नहीं भाई। देखो ऐसा है कि ऐसे चल रहे हैं तब भी स्पीड जोड़ेगी, जब एक दूसरे के जाएंगे दूर तब भी वो एक अपनी स्पीड जोड़कर ही तो दूर जाएंगे। ऐसा तो है नहीं कि एक खड़ा हो गया एक धीरे से जा रहा है, दोनों जा रहे गैप, दोनों की स्पीड जोड़ के ही तो दूर होगा। वही हमें करना है। इन दोनों का सम करेंगे तो आठ दो दस हो गया, चार दो सौ चालीस हो गया। इन दोनों का अगर सम करेंगे तो बहत्तर हो गया। मीटर प्रति सेकंड में बनाने के लिए पाँच बटे अठारह, तो चौबीस तिया बहत्तर, तीन छक अठारह हो गया, बारह पंजे साठ आंसर। अगला सवाल, What is the length of each side of a cube if the volume is of a cube is this? देखो सिंपल सी बात है, चौबीस का क्यूब यही होता है। अगर नहीं याद है तो फिर कोई बात ही नहीं, इस चीज के लिए कोई कुछ कर नहीं सकता है, मत करो याद आप। दो सकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याएं इतनी इतनी है, यदि बड़े वृत्त की जीवा छोटे वृत्त की अनुस्पर्श रेखा है तो उस जीवा की लंबाई क्या है। देखो अगर आपने प्रैक्टिस अच्छे से कर रखी तो केवल आपको इतना लिखना है, ये दस है, ये छब्बीस है और ये यहाँ पर आ जाएगा चौबीस, और अगर दोगुना कर देंगे क्योंकि पूरा रहा होगा तो अड़तालीस। आप चित्र बना लो, ये प्रैक्टिस इस तरीके से होनी चाहिए आपकी, इस तरीके से बना था और मैंने केवल आधा बना लिया था, और इसका दोगुना कर दोगे तो ये पूरा आ जाएगा। ठीक है, अगला सवाल, P और Q के बीच मध्यानुपाती इतना, PQ के संभावित मान। देखो मध्यानुपाती रूट में PQ हो गया बराबर में बारह, होल स्क्वायर करेंगे तो PQ बराबर में एक सौ चवालीस हो गया, तो चौबीस छक्का एक सौ चवालीस। अगला सवाल, ये तो सवाल आसान है, यहाँ पर क्या लिखा, फार्मूला खोल दो ए माइनस बी, जो ब्रैकेट में इधर आएगा वही वो नीचे लिखा होता है, इसको क्या ही एक्सप्लेन करवा रहे हो भाई। ठीक है, जीरो हो गया, ऐसा इतना तो लिख ही दे, थ्री एट थ्री हो गया, ये जीरो हो गया, पंद्रह से आठ गया सात। अगला सवाल, दो वृत्तों की त्रिज्याएं इतनी इतनी है, उस वृत्त की परिधि ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल के योग के बराबर है। तो भैया एक चीज बताओ, परिधि ज्ञात करनी है क्षेत्रफलों के योग के बराबर है, तो देखो पाई आठ का स्क्वायर प्लस में पंद्रह का स्क्वायर बराबर में पाई जो हमें निकालना उसका स्क्वायर, दोनों के योग के बराबर कर दिया, ये कैंसिल हो गया। आठ पंद्रह सत्रह आपने पढ़ा है क्या, बस खत्म हो गया, आर बराबर सत्रह आ गया। अब परिधि का मान टू पाई are, तो सत्रह दूनी चौंतीस पाई आंसर, यहाँ पर कैपिटल आर कर लो। ठीक है, ये ट्रिपलेट आपको देखना था। अगला सवाल, अब इसमें देखो के की वैल्यू हमें निकालनी थी, कह रहा था following system have the infinite number of solution. यहाँ पर देखो कुछ नहीं होता, नॉर्मल लिखो एक बटे में दो, टू के अपॉन में माइनस का वन, क्योंकि यहाँ पर माइनस का था, तो सॉल्व कर लो भाई, दो से दो इधर चार हो जाएगा, तो एक बटे में चार माइनस का आ गया। अगर यहीं पर वो लिख देते उल्टे सीधी चीजें, प्लस का माइनस का प्लस माइनस का, तब चीजें बनती है। ठीक है, ये इमेज एक बार फिर से देख लो, इसकी जरूरत पड़ती रहती है। इतने सवाल पूछे गए अब तो रट गया होगा ये। अगला सवाल करते हैं भाई, देखो in a triangle D E F D equal to twelve, E F fifteen दे दिया, D E F ninety degree, D E F is congruent यानी कि सर्वांगसम है एक्स वाई जेड के। If Y Z equal to fifteen centimetre then what is the length of X Z.
तो हमें कुछ ना कुछ मेहनत करनी पड़ेगी। सबसे पहले देख लो हमें चाहिए किसका मान, एक्स और जेड का। एक्स जेड के मान के लिए हमें डी एफ का मान चाहिए, तो डी एफ का मान निकालते हैं भाई। ई पर तो 90 डिग्री हो गया, तो ये डी हो गया, जे या एफ हो गया। ई एफ बराबर में 15 दे दिया था, डी ई बराबर में 12 दे दिया था, इसका मान निकालना था यानी कि 225 प्लस का 144 हो गया। तो इसको अगर लिखते हैं तो 5 4 9 हो गया और 4 2 6 हो गया, 2 1 3 हो गया, तीन सौ उनहत्तर हो गया। देखो पाँच पचम पच्चीस अंदर जाएगा, ये 5 बना देगा, हटा दो। ये इसलिए निकाल लिया क्योंकि डी एफ निकाल लिया भाई, सेम जगह पे एक्स जेड लिखा है, तो बस आपको वहां से रूट से कुछ निकालना नहीं है। आप यहाँ देखो चार चौकू सोलह, छह अंदर जाएगा, ये छह यूनिट डिजिट बनाएगा, दो दूनी चार अंदर जाएगा, चार बनाएगा यूनिट डिजिट खत्म, तीन तरह का नौ अंदर जाएगा, आंसर लगा दो। ठीक है, बाकी आप देख भी सकते हो। ये चीजें सब ध्यान रखना, क्योंकि अभी सवाल आसान लगता है ना तो ये लग रहा कि ऐसे इसमें ऐसे ही नॉर्मल कर लेते, लेकिन जब बड़े बड़े क्वेश्चन आते हैं ना तो इसी तरीके से सॉल्व हो जाते हैं। जून महीने में दिल्ली शहर की बिक्री, जुलाई महीने में चेन्नई शहर की बिक्री के बीच अंतर कितना है? तो सबसे पहले जून दिल्ली दो सौ बावन, फिर जुलाई में चेन्नई सात पाँच बारह, ऐसे ही दिख रहा था। अगला सवाल कह रहा था वर्ष 2021 के लिए one Y Times the Telegraph और अन्य में से प्रत्येक से लिए गए प्रत्येक विज्ञापन पर खर्च की गई धनराशि और वर्ष 2018 के लिए N Y Times the Telegraph और अन्य में से प्रत्येक से लिए गए प्रत्येक विज्ञापन पर खर्च की गई धनराशि का अनुपात क्या है? तो सबसे पहले तो 21 में पहुंचते हैं, तो यहाँ पर देखेंगे एन वाई के लिए ये नंबर ऑफ लिखे टोटल कितने हुए, यहाँ पर छिहत्तर, तो 19 से भाग करेंगे उन्नीस सौ छिहत्तर यानी कि कितना आ गया चालीस हजार आ गया। ठीक है, इधर देखेंगे 24 हुए तो इसमें भाग करेंगे चौबीस दूनी अड़तालीस यानी कितना आ गया बीस हजार आ गया। इधर देखेंगे ये 22 हुए अदर का तो बाईस दूनी चवालीस यानी कि बीस हजार इधर आ गया। ठीक है, यहाँ पर दूसरी कंडीशन में बोला था 2018 के लिए, तीनों का ले रहा है तीनों का ही, तो 2018 में पहुंचे तो यहाँ पर देखो 10 से अगर भाग करते हैं तो ये आ जाएगा हमारे पास पैंतीस हजार, पैंतीस हजार। और दूसरी कंडीशन में 12 हुए तो बारह तिया छत्तीस हो गया और आ जाएगा तीस हजार। फिर अदर्स के लिए 15 हो गया तो 15 से भाग करेंगे, पंद्रह एकम पंद्रह, छः बच गया और पंद्रह चौकू साठ इतना आ गया। इनको जोड़ लेते हैं तो जोड़ने के लिए जीरो तो तीनों चले ही जाएंगे। ठीक है, पाँच चार नौ हो गया, तीन तीन छः एक सात हो गया, आंसर आ चुका था, चार दो आठ और दो दस हो गया। क्या बात है भाई, इधर सौ आ रहा है, इधर सेवेंटी नाइन मिल गया है, जोड़ने में ही गलती कर दी, सौ पता नहीं कहाँ से जोड़ दिए। ठीक है, अगला सवाल करते हैं। विपुल अपनी मासिक आय का तीस परसेंट किराए पर, शेष का साठ परसेंट किराने के सामान पर और शेष का चालीस परसेंट अन्य पर खर्च करता है। यदि वह महीने में इतने बचाता है तो वह किराने के सामान पर कितना खर्च करता है?
तो सबसे पहले देखेंगे ये दिया गया था तीस परसेंट कर रहा था किराए पर खर्च, तो बचा कितना सत्तर परसेंट। फिर इसका साठ परसेंट खर्च कर दिया, बचा कितना चालीस परसेंट। फिर इसका साठ पर चालीस परसेंट खर्च कर दिया, बचा कितना साठ परसेंट। ये दिया गया था आपको सेवन जीरो फाइव सिक्स, लेकिन बोला किराने पर खर्च। अगर हम देखें कि एक्स का तीस परसेंट किराए पर, तो बचा कितना था सत्तर परसेंट बचा था, और शेष का साठ परसेंट किराने पर, यानी कि इसका साठ परसेंट किराने पर, इसका हमें मान निकालना था। तो एक चीज बताओ, अगर हम यहां से देखें तो ये जो हमें मान निकालना था, ये क्या हुआ भाई, इधर आ जाओ, हमें इसी का तो मान निकालना है बस, यानी कि ये चालीस बटे सौ यहाँ क्या कर रहा है, इसे शर्म नहीं आ रही है कि निकलो यहाँ से, तो यही हमें हटाना था यहाँ से, यानी कि सेवन जीरो फाइव सिक्स अपॉन में फोर्टी हो गया और हंड्रेड ऊपर चला गया, ये इससे कैंसिल आउट हो गया। इधर करेंगे चार एकम चार, तीन बच गया, चार सत्ते अट्ठाईस, दो बच गया, चार छंग चौबीस, चार चौको सोलह, आंसर आ गया। अगला सवाल, सबसे पहले तो इसको सॉल्व कर लो, तो पाँच पंद्रह से छः गया नौ, तीन से एक गया दो हो गया उनतीस, यानी कि डिवाइड करेंगे तो स्क्वायर होता है तो कितना आ जाएगा उनतीस आ जाएगा। इधर चौबीस नीचे आ जाएगा तो इसको कैंसिल आउट करेंगे बारह हो गया, और बारह से इसको काटेंगे चार हो गया, यानी कि इधर प्लस में चार हो गया। इधर करेंगे तो उन्नीस सत्ते एक सौ तैंतीस, सात तीन इक्कीस हो गया, माइनस का चार हो गया, तो इक्कीस से चार चला जाएगा, कितना बचेगा सत्रह प्लस का उनतीस हो गया, नौ सात सोलह, दो एक तीन एक चार, आंसर आ गया फोर्टी सिक्स। अगला सवाल, वर्ष दो हजार नौ में प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों का परसेंटेज कितना है? तो सबसे पहले तो दो हज़ार नौ में पहुंचे, ये हो गए प्रथम श्रेणी वाले तीस हो गए, टोटल कितने थे साठ, तीस, नब्बे और पचास, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस और पाँच, एक सौ नब्बे, और दो जीरो परसेंटेज के लिए ये कैंसिल आउट हो गया। ऑप्शन का सहारा लो, हमें जीरो ला दो, नौ पन्ना पैंतालीस तीन अड़तालीस खत्म, नौ पन्ना पैंतालीस जीरो आ जाएगा, नौ छक्का चौवन पाँच नौ आ जाएगा, नौ छक्का चौवन और तीन सात आ जाएगा, आंसर आ गया। आप इधर निकालते रहो आराम से, उधर एक सेकंड में आ जाएगा, ठीक है, बाकी आराम से करते रहना। अगला सवाल, एक सेल फोन 600 या 300 नगद भुगतान के साथ साथ दो महीने के बाद 360 का भुगतान करने पर उपलब्ध है, इस योजना के तहत ब्याज दर कितनी है? तो सिंपल है भाई, देखो 300 नगद भुगतान कर दिया, बचा कितना 300, और 360 उसे दो महीने में भाई कितना ब्याज ले रहा है साठ रुपया का, तो 300 पर हमें क्या दो महीने, दो महीने को वर्ष में कर लिया चेंज, हमें रेट निकालनी थी बटे में सौ, दिया गया था साठ, ठीक है, तो तीन दूनी छः हो गया, छः दूनी बारह हो गया, इधर जाएगा तो एक सौ बीस परसेंट आंसर। अगला सवाल, ये तो आसान है, पैंतालीस डिग्री पर दो होते हैं तो ये भी हो जाएगा, तो बहुत आसान है। वैल्यू ऑफ this number, अब इसमें पैंतालीस रख लो, क्योंकि देखो यहाँ पर सभी मान अलग अलग आ रहे हैं और दिख भी रहा है, एकदम पकड़ में आ गया। तो इधर सात दो नौ, इधर तीन हो जाएगा, इधर तीन दो पाँच हो जाएगा, इधर पाँच दो सात। यहाँ रखेंगे तो वन अपॉन में रूट टू प्लस में रूट टू का होल स्क्वायर हो गया, प्लस में यहाँ रखेंगे तो वन अपॉन में रूट टू प्लस में रूट टू का होल स्क्वायर हो गया, तो ऊपर चला जाएगा दो, दो एक तीन, तीन त्रिका नौ हो गया, बटे में दो हो गया, प्लस में इधर भी चला जाएगा तीन त्रिका नौ बटे में दो हो गया, तो नौ नौ अठारह बटे में दो, आंसर आ गया नौ। यहाँ पर रखा है ए बराबर में फोर्टी फाइव डिग्री। अगला सवाल, एक वस्तु इतने परसेंट और इतने परसेंट की क्रमिक छूटों के बाद इतने में बेची जाती है, यदि वस्तु का अंकित मूल्य इतना है तो एक्स का मान क्या है। तो सबसे पहले तो सोलह सौ का चीज थी, सत्रह परसेंट की छूट दी तो तिरासी परसेंट, और इसको बेचा सेवन फोर सेवन में। इनका हम रेशियो बनाते हैं, उसके बाद तो अपने आप से एक्स का मान आ जाएगा। यहाँ से करेंगे तो नौ तिया सत्ताईस हो गया, नौ अट्ठे बहत्तर, नौ बार पूरा पूरा चला गया। तो यहाँ पर सोलह नौ यानी कि सात की छूट किस पर, सोलह पर, सौ परसेंटेज के लिए, तो सोलह चौकू चौसठ, छः बच गया, सोलह तिया अड़तालीस हो गया, आंसर लगा दो। अगला सवाल करते हैं, इतना बड़ा सवाल, वाह। पाइप ए एक खाली टैंक को अकेले भरने में पाइप बी द्वारा लिए गए आवश्यक समय का चार बटे पाँच समय लेता है। तो यहाँ पर बात हो रही है टाइम की, तो ए और बी का, यानी कि बी अगर पाँच लेता है तो ये चार टाइम ले रहा है, ठीक है। जब एक निर्गम पाइप सी को पाइप ए और बी के साथ एक साथ खोला जाता है तो खाली टैंक को भरने में केवल पाइप ए और बी को एक साथ खोलने में लगने वाले समय की तुलना में इतना अधिक समय लगता है। यदि तीनों पाइपों को एक साथ खोलने पर टैंक को भरने में चालीस घंटे लगते हैं तो अकेले कार्य करते हुए सी को कितने समय में पूरा टैंक खाली कर देगा। तो सी यहाँ पर कैसा था, पाइप खोलने मतलब पानी निकालने वाला, यानी कि आउटलेट पाइप था। तो कहने का मतलब उनका ये हो गया ए प्लस बी माइनस का सी और ए प्लस बी, इसमें इसको कह रहा था चार बटे पांच समय अधिक लगता है ए बी से, यानी कि अगर इसको पांच लगता है तो चार बटे पांच अधिक का मतलब है कि चार अधिक लगेगा, यानी कि इनको नौ लगेगा। ये क्या है, ये भी टाइम है, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, सबसे पहले इफिशियंसी की बात करते हैं। अगर इफिशियंसी देखेंगे तो पांच और चार हो जाएगी, इनकी इफिशियंसी देखेंगे तो पांच और नौ हो जाएगी। अब एक ही सवाल में अगर देखें तो इफिशियंसी अलग अलग नहीं हो सकती, तो यहाँ पर देखो क्या लिखा है, अलग अलग नहीं है। वो ये कह रहा था कि तीनों पाइप एक साथ खोलने पर टैंक को भरने में चालीस घंटे लगते हैं, तो तीनों पाइप की इफिशियंसी कितनी है, पांच है, तो पांच गुणे में चालीस कर दिया, ये टोटल वर्क आ गया निकल कर, इतना काम हुआ होगा, बिल्कुल सही बात है। अब सी की इफिशियंसी हमें और निकालनी है। अब एक चीज देखना, अगर हम यहाँ पर देखें ए प्लस बी माइनस का सी बराबर में हमें पांच इफिशियंसी पता है, इसकी नौ पता है, इसमें से क्या घटाया जाए कि पांच आ जाएगा, चार, तो इसमें चार से भाग कर दो यानी कि पचास आंसर। बड़ा था पढ़ने में, बाकी आसान है। अगला सवाल, एक व्यक्ति ने इतने रुपए में एक मेज और एक सोफा खरीदा, उसने सोफे को दस परसेंट के लाभ पर और मेज को इतने परसेंट के लाभ पर बेचा। यदि उसका कुल लाभ तेरह परसेंट था तो सोफे और मेज के क्रय मूल्य के बीच अंतर कितना? आसान है भाई, सोफा और मेज, सोफा को दस परसेंट को और मेज को इतने पर, ओवरऑल तेरह परसेंट लगा दो एलिगेशन, शर्मा क्यों रहे हो भाई।
यहाँ से तीन आया, इसमें डिफरेंस करेंगे तो टू फाइव तो आना ही आना है, पाँच से तीन गया दो गया, तो इधर जीरो बढ़ा देंगे। पच्चीस ने में दो सौ पच्चीस, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, तो तीन चौकू बारह, तीन तरका नौ। ये आ गया हमारे टोटल कॉस्ट प्राइस। हमारे हिसाब से सात था, क्वेश्चन में अट्ठाईस हजार था, और पूछा था अंतर क्रय मूल्य में, तो चार से तीन गया एक, इनका अंतर देख लो, एक बराबर में चार हजार आंसर। ये तो पता ही होगा ना ये क्यों आता है नीचे रेशियो, क्योंकि आप जब भी प्रॉफिट प्रॉफिट एंड लॉस लगाते हैं तो नीचे सीपी आता है, तो ये जो भी सापेक्ष में होगा, कभी भी एलिगेशन लगाओगे तो उसी का मान आता है। सीपी था सापेक्ष में यानी कि नीचे, तो सीपी के रेशियो आते हैं। मान लीजिए सी एक वृत्त है, मान लीजिए क्या है, है ही एक वृत्त, ठीक है, जिसका केंद्र ओ है, जिसका केंद्र ओ है, पी क्यू सी पर एक लघु चाप है, तो लघु चाप ये हो गया पी क्यू, ठीक है, ये चाप हुआ, ये चाप पी क्यू तो कॉर्ड बन गई अगर सीधी लाइन की बात करोगे। मान लीजिए कि आर और एस सी पर पी क्यू के दीर्घ चाप पर दो बिंदु हैं, दीर्घ चाप मतलब बड़ा जो बचा हुआ हिस्सा है, ये छोटा हो गया, ऊपर से बड़ा हो गया। इंग्लिश में आप पढ़ेंगे तो अच्छे से और समझ जाएंगे। यहाँ पर देखेंगे कि पी क्यू ओ पर 80 डिग्री का कोण अंतरित करता है, यानी कि यहाँ से इसको मिलाया तो ये 80 डिग्री का कोण अंतरित करता है। तो क्रमशः पी आर क्यू यानी कि पी आर क्यू और पी एस क्यू, तो इससे आसान सवाल हो सकता है। पी आर क्यू ये मिल गया आर, और P S Q, P S Q ऐसे बना लो, बताओ ये दोनों आधे नहीं होंगे केंद्र में बने कोण के, क्योंकि भैया आपको पता है सम एक ही कॉर्ड से बन रहे हैं, तो ये 40 होगा, आधा होगा सेंटर पे बने कोण का। अगला सवाल, इसमें तो आसान है भाई, चार बटे में तीन दिया गया था, टेन ए का मान, यानी कि अगर लिखें तो ये तीन, सॉरी ये चार, ये तीन, ये पाँच, तो चार गुणे में चार बटे में पाँच प्लस का तीन गुणे में तीन बटे में पाँच, चार चौकू सोलह, तीन त्रिका नौ, यानी कि पच्चीस बटे में पाँच, आंसर आ गया पाँच। ठीक है, चलो फिर चौबीस के शिफ्ट टू भी समाप्त हुई हमारी। आसानी था पेपर, आसान नहीं कहेंगे, दो तीन क्वेश्चन तो सभी में अच्छे हैं। तो भाई यह है कि जिसने वो स्किप कर दिए होंगे तो अच्छा स्कोर आ गया होगा, क्योंकि आपको भी पता है जिस हिसाब से पेपर आया है तो अगर इक्कीस दूनी बयालीस नंबर भी कर रहे हो ना तो बहुत अच्छा स्कोर है। अगर जो टाइम बचा लिया होगा, दो तीन क्वेश्चन, दो क्वेश्चन जो बचे हैं उनको भी लपेट देगा वो। ठीक है, चलो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो कंप्लीट किया हो तो डन तो जरूर लिखना है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।